ये है Qubo smart dash cam pro. देखिए, आज की तारीख में डैश कैम्स कार में लगाना बहुत ही ज़रूरी हो चुका है, क्योंकि बहुत बार ऐसा इंसिडेंट होता है जहाँ पर जो driver है उसका फॉल्ट नहीं होता है, और अगर आपके कार में ये dash cam लगा होगा तो वैसे सिचुएशंस में आपके पास एक तरह से प्रूफ भी आ जाता है और ये जो प्रूफ है आप कोर्ट में भी सबमिट कर सकते हैं। ये जो प्रोडक्ट है ये मेड इन India है और अगर आप ये प्रोडक्ट ख़रीदना चाहते हैं, व्यू प्रोडक्ट करके ऑप्शन आपको स्क्रीन के ऊपर दिख जाएगा, उसे टैप कीजिए और वहाँ से आप ये जो प्रोडक्ट है स्मार्ट Dash Cam Pro इसे ख़रीद पाएंगे। तो ये देखिए, इस प्रकार की बॉक्स पैकिंग है और जो की फीचर्स है वो यहाँ पर दिया हुआ है। ये full H D resolution support करता है, मैक्सिमम लो लाइट में भी काफ़ी बढ़िया तरीके से काम करता है, वाइड एंगल व्यू के साथ में आता है, इंटेलिजेंट इवेंट्स को कैप्चर करता है, रिकॉर्ड करता है। इसमें पार्किंग मोड भी दिया हुआ है, मल्टीपल रिकॉर्डिंग ऑप्शंस के साथ में आता है, एस डी कार्ड सपोर्ट है, recording on demand, time lapse और वाईफाई कंपैटिबल है। अब डैश कैम्स लगाने के बेनिफिट्स भी यहाँ पर दिया हुआ है, जो कि मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया। और ये जो dash cam है इसके साथ में आप ऐप भी यूज़ कर सकते हैं, वहाँ से भी आप काफ़ी चीज़ों को कंट्रोल कर पाएंगे। तो चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं, देखते रहिए। तो ये देखिए, बॉक्स के अंदर आपको ये dash cam मिलने वाला है। अब ये जो dash cam है इसकी क्वालिटी काफ़ी बढ़िया लग रही है। इसकी जो बॉडी है ये प्लास्टिक की बनी हुई है, वैसे ये इतना ज़्यादा हैवी नहीं है। और ये जो भाग है इसे आपको जो विंड स्क्रीन है उसके ऊपर चिपकाना है। और ये देखिए, ये है कैमरा और ये जो भाग है ये इस प्रकार से घूमता है, तो आप विंड स्क्रीन पर एक बार लगाएंगे, उसके बाद में जो एंगल है उसे चेंज कर सकते हैं। चलिए चेक करते हैं कि इसके अलावा बॉक्स में और क्या-क्या है। बॉक्स के अंदर आपको ये कार चार्जर मिलता है, जिसे आप जो सिगरेट लाइटर है पोर्ट उसमें डाल सकते हैं। और यहाँ पे दो यूएसबी टाइप ए पोर्ट्स दिया हुआ है। तो dash cam के लिए यहाँ पर मेंशन किया हुआ है, ये जो पोर्ट है ऊपर वाला, इसे आपको यूज़ करना है। और इसके अलावा ये देखिए, आपको एक केबल मिलता है जो कि खास करके जो dash cam है उसके साथ में यूज़ करना है, स्पेशल केबल है। और इसका जो लेंथ है ये काफ़ी ज़्यादा है। यूजुअली जो डैश कैम्स होते हैं उनके साथ में आपको इतना लेंदी केबल मिलता है। और ये देखिए, कुछ स्टिकर्स दिया हुआ है जिसे आप विंड स्क्रीन पर लगा सकते हैं और उसके ऊपर ये लगा सकते हैं। और ये देखिए, ये एक्सेसरी दिया हुआ है जिसे यूज़ करके आसानी से जो dash cam है इसे निकाला जा सकता है। और जो आखिरी चीज़ रह गई है बॉक्स के अंदर वो है ये कार्ड, जिसमें वारंटी के बारे में भी इंफॉर्मेशन दिया हुआ है, प्लस जो एप्लीकेशन है अगर आपको वो डाउनलोड करना है तो यहाँ से आप कर पाएंगे। क्यू आर कोड दिया हुआ है। तो ये देखिए, ये है dash cam, दो कलर टोन्स दिया हुआ है, काफ़ी एलिगेंट सा दिखता है। यहाँ पर ऊपर आपको माइक्रो एस डी कार्ड डालना है। इसमें बिल्ट इन माइक्रोफोन भी दिया हुआ है और ये जो पोर्ट आप देख रहे हैं यहाँ पर जो केबल दिया हुआ है उसे आपको कनेक्ट करना है। ये जैसे कि मैंने कहा विंड स्क्रीन पर अटैच करना है और यहाँ से रिकॉर्डिंग होने वाला है। इसके ऊपर ये फिल्म लगा हुआ है, जो फिल्म है इसे आपको निकालना है। और इस तरफ अगर आप देखें यहाँ पर ये बटन दिया हुआ है। तो चलिए ये जो dash cam है इसे मैं मेरी कार में अटैच करता हूँ और कुछ देर ड्राइव करते हैं, इसका जो रिकॉर्डिंग है वो चेक करते हैं। तो इस वक्त मैं कार में हूँ और ये जो Qubo का स्मार्ट Dash Cam Pro है इसे मैं इंस्टॉल करता हूँ।
तो यहाँ पर मैं ऑलरेडी ये सेवेंटी माई शाओमी का dash cam यूज़ कर रहा हूँ, तो इसे मैं रिप्लेस करता हूँ। फ़िलहाल इसे मैं टेम्प्रेरी रिमूव करता हूँ और ये जो सेटअप है इसे मैं चेंज नहीं करने वाला हूँ, लेकिन यहाँ पर मैं इसे कनेक्ट करता हूँ। तो जो Qubo का dash cam है इसे मैंने कनेक्ट कर दिया है और जो एप्लीकेशन है उसे भी मैंने सेटअप कर दिया है। ये देखिए, ये है वो एप्लीकेशन और यहाँ पर मुझे ये बता रहा है कि जो आउटडोर शॉट है ये इस प्रकार का आने वाला है। डैशबोर्ड का कुछ एरिया आ रहा है, तो मैं जो कैमरा है उसे थोड़ा सा ऊपर लेके आता हूँ। ये देखिए, इस प्रकार से आप एडजस्टमेंट्स कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए जो लाइव फुटेज है उसमें अब करेक्शन हो चुका है। तो मैं ये जो सेटअप है ये रखने वाला हूँ। एप्लीकेशन की अगर बात करें तो ये देखिए यहाँ पर आपको ये सारे ऑप्शंस मिलते हैं। यहाँ पर ट्रिप का भी ऑप्शन है, इवेंट्स का भी ऑप्शन दिया हुआ है। इवेंट्स मतलब कि जब कभी कोई हलचल होती है जैसे कि जॉल्ट, तो वैसे टाइप के इवेंट्स को ये कैप्चर करता है। हो सकता है कि उस दौरान आपका जो व्हीकल है उसने किसी को हिट किया होगा या किसी ने आपको हिट किया होगा। तो यहाँ पर ये देखिए, ये है सेटिंग्स के ऑप्शंस, जहाँ पर ऑडियो ट्रैक रिकॉर्डिंग का भी ऑप्शन दिया हुआ है। अगर आपको ऑडियो रिकॉर्ड नहीं करना है तो आप इसे ऑफ कर सकते हैं। रिकॉर्ड क्वालिटी मैंने हाई पे सेट किया हुआ है, ऑलवेज हाई पे सेट कीजिए। और ये जो जॉल्ट रिकॉर्डिंग है इसे आप सेटअप कर सकते हैं। बेसिकली सेंसिटिविटी है हाई, मीडियम या फिर लो। स्पीकर का जो वॉल्यूम है इसे भी आप यहाँ पर एडजस्टमेंट्स कर सकते हैं। पार्किंग मोड का ऑप्शन दिया हुआ है। ये जो पार्किंग मोड है इसे एनेबल करने के लिए आपके पास एक पार्किंग किट होना चाहिए। वैसे ये जो dash cam है इसके अंदर बिल्ट इन बैटरी नहीं है, मतलब कि जब आप कार को ऑफ़ करेंगे तो जो dash cam है ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाएगा और जब आप कार को ऑन करेंगे तो जो dash cam है ऑटोमेटिकली ऑन भी हो जाएगा। टाइम जोन है, ये देखिए जॉल्ट रिकॉर्डिंग का जो लिमिट है वो आप सेटअप कर सकते हैं और फैक्ट्री रीसेट का ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है। और अगर कोई सॉफ्टवेयर अपडेट आएगा तो ये जो एप्लीकेशन है इसे यूज़ करके आप उसे अपडेट कर पाएंगे। तो ये देखिए, वैसे अगर आप चाहें तो ये जो एप्लीकेशन है इस पर भी आप लाइव देख सकते हैं कि आउटडोर क्या हो रहा है, लेकिन ड्राइविंग के समय आप इसे यूज़ ना करें। चलिए अब मैं ड्राइव करता हूँ और आपको सैम्पल्स दिखाता हूँ जो कि इस dash cam ने कैप्चर किया हुआ है। कमेंट्स करके मुझे बताइए कि आपको ये कैसा लगा।
तो अब मैं मेरे पार्किंग एरिया पे आ गया हूँ और ये जो कार है इसे बंद करता हूँ। जब मैं इसे बंद करूँगा तो ये जो dash cam है ये भी ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाएगा। ये लीजिए, और आपको वॉइस नोटिफिकेशन भी मिलने वाला है, इनफैक्ट बीप नोटिफिकेशन। और ये जो dash cam है अब ये ऑफ हो गया है। इस कैमरे से शूट किया हुआ जो शॉट है फुल एच डी वीडियोस, ये आपको कैसा लगा कमेंट्स करके मुझे ज़रूर बताइए। अगर आप ये प्रोडक्ट ख़रीदना चाहते हैं, इसका प्राइसिंग तकरीबन थ्री थाउजेंड सेवन हंड्रेड रुपीज़ के आसपास है। लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, देखते रहिए।